Hello investors, once again welcome back to our channel investing with Raj. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि इंडाइसेस किस तरीके से परफॉर्म करेगा। उसके बाद दोस्तों क्या रीजंस थे कि जिसकी वजह से मार्केट में इतना बड़ा फॉल आया और इस तरीके की वोलेटिलिटी हमें देखने को मिल रही है। जो एक्चुअल रीजंस है वो मैं आपको आज बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो दोस्तों सबसे पहला जो ये निफ्टी का चार्ट है, आप देख सकते हैं मैंने कुछ
एक दिन बिक जाएगा माटी के मोल, जग में रह जाएंगे प्यारे तेरे बोल।
कुछ टाइम पहले एक पोस्ट डाला था जिसमें मैंने आपको बताया था कि एक बियरिश कैंडल जो है वो जनरेट हुआ है निफ्टी के चार्ट में, और उसी की वजह से देखिए लास्ट 2 दिन से एक जो है नेगेटिव रिटर्न हमें देखने को मिल रहा है निफ्टी इंडेक्स के अंदर, स्लाइटली कंसोलिडेटेड है। अब यहाँ पर अगर आप देखें दोस्तों तो बहुत सारे सपोर्ट लेवल्स मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था। एक टेम्पररी सपोर्ट यहाँ पर इसने लिया और then suddenly एक रिकवरी दिखा करके वापस अभी नीचे की तरफ जाने की तैयारी कर रहा है दोस्तों। तो दोस्तों ये जो लेवल्स है 24,433 एंड 23,976, ये स्ट्रॉन्ग लेवल्स है सपोर्ट के, और इसके नीचे जाना थोड़ा चांसेस कम नज़र आ रहा है मुझे। आपको एक चैनल दिखा रहा हूँ दोस्तों मैं, यहाँ पर एक चैनल है जिसमें कि पहले जो है इसी चैनल के अंदर जो निफ्टी जो है वो ट्रेड हो रहा था, एंड सडनली दोस्तों इलेक्शन के बाद जो है, इलेक्शन रिजल्ट्स के बाद जो है निफ्टी ने इस चैनल को ब्रेक करके ये ऊपर की तरफ गया, बट वापस से अभी जो है यहाँ पर चैनल के तरफ आता हुआ नजर आ रहा है और मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में इसी चैनल के अंदर जो है निफ्टी ट्रेड करेगा दोस्तों। तो यहाँ पर कहीं अगर आप देखें तो 24,433 एंड 23,976 का जो लेवल है ये बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है, और मुझे यहाँ से लगता है कि निफ्टी कुछ इस तरीके का चैनल बना करके इस तरीके का मूवमेंट देगा और यहाँ पर इस तरीके से चैनल के अंदर ट्रेड करेगा दोस्तों। अभी हमें ये समझ के चलना है कि यहाँ से आने वाले 2 हफ्तों के अंदर निफ्टी जो है वो नेगेटिव रहेगा और निफ्टी जो है नीचे की तरफ ही जाने वाला है, ऐसा मुझे नजर आ रहा है दोस्तों। अगर आप निफ्टी पी की बात करें दोस्तों तो लास्ट 5 इयर्स का जो एवरेज मीडियन पी है वो 26.6 के आसपास है और जो अभी करंट पी है दोस्तों वो 28.7x है। तो एज पर पी निफ्टी जो है उतना ज़्यादा ओवर वैल्यूड नहीं है, वो अपनी मीडियन पी से स्लाइटली थोड़ा ऊपर ही ट्रेड हो रहा है। तो चांसेस है कि यहाँ से निफ्टी जो है लॉन्ग टर्म में एक अच्छा ग्रोथ हमें दिखा सकता है, लॉन्ग टर्म में उसकी वैल्यू अच्छी खासी बढ़ने वाली है, बट अभी फिलहाल शॉर्ट टर्म में ये जो है मीडियन पी के आसपास ट्रेड करेगा और थोड़ा बहुत हो सकता है कि जो लेवल्स मुझे नज़र आ रहे हैं वो 23,976 से लेकर के 24,433 के आसपास जो है ये कंसोलिडेट हो सकता है। अब यहाँ पर दोस्तों इंडेक्स फंड की बात करते हैं। इंडेक्स फंड वालों की, जो लोग इंडेक्स फंड में इन्वेस्ट करते हैं, जैसे कि मैं खुद पर्सनली भी करता हूँ, मेरी पर्सनल SIP तो चालू है। इंडेक्स फंड के लिए मैंने ये जो एक लेवल था दोस्तों 25,000 का, यहाँ पर मैंने लमसम में इन्वेस्ट किया है इंडेक्स फंड के अंदर। अब मैं वेट करूंगा, जो ये 24,000 का लेवल है इसमें मैं वेट करूंगा, यहाँ अगर आता है तो फिर से मैं एक बार लमसम इन्वेस्टमेंट करूंगा इंडेक्स फंड के अंदर।
मेरी मंथली SIPs जो है वो कंटिन्यूसली चालू रहेंगी, वो कभी बंद नहीं होती है। लेकिन लमसम के लिए दो लेवल्स जो है वो 25,000 एंड 24,000, ये जो लेवल्स है दोस्तों ये अच्छे लेवल्स हैं। स्मॉल कैप में अगर आप देखें दोस्तों तो एक कंसोलिडेशन का फेज हमें देखने को मिला है। इस तरीके से देखिए कंसोलिडेट हो रहा है और कंसोलिडेशन जोन में ये ट्रेड हो रहा है। अब यहाँ पर दोस्तों देखिए इस तरीके का एक हमें यहाँ पर फॉल आया, then fall के बाद सडन रिकवरी देखने लगा। तो मुझे लगता है कि इस तरीके का एक जो पैटर्न बन करके ये इसी जोन में ट्रेड होगा, या फिर ये जो जोन है ये तो तोड़ना मुश्किल है, मुझे नहीं लगता कि ये सपोर्ट लेवल टूटने वाला है, बट चांसेस है कि ये इसी कंसोलिडेशन जोन में आने वाले कुछ महीने ट्रेड कर सकता है निफ्टी स्मॉल कैप। ये पता चलता है कि जो स्टॉक बहुत ही ज़्यादा ओवर वैल्यूड है, बहुत ही ज़्यादा हाई प्रीमियम वैल्यूएशंस पे ट्रेड हो रहे हैं, उनमें काफ़ी कुछ गिरावट हमें देखने को मिल सकती है, और जो नॉर्मली वैल्यूएशंस में है उनमें कंसोलिडेशन देखने को मिल सकता है। हाउएवर जो अच्छे स्टॉक्स है, जो अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, जो हम जिसमें जिनकी अर्निंग्स अच्छी आ रही है, जिनका EPS grow हो रहा है, जिनकी प्रॉफिट ग्रो हो रहा है, उसमें अच्छा खासा मोमेंट हमें स्मॉल कैप इंडेक्स के अंदर देखने को मिल सकता है दोस्तों। अब दोस्तों सवाल ये पैदा होता है कि यहाँ पर जो मार्केट में फॉल आए हैं उसके क्या रीजंस है। तो अगर आप देखोगे नॉर्मली गूगल पे सर्च भी करोगे तो आपको business today and financial markets के जो न्यूज़पेपर्स हैं उसमें आपको बहुत सारे रीजंस बताए जाएंगे, जिसमें कि जैसे कि अभी ये मैंने मार्केट टुडे बिजनेस टुडे का एक आर्टिकल मैं पढ़ रहा हूँ जिसमें कि इन्होंने कुछ रीजंस बताए हुए हैं। तो दोस्तों सबसे पहला रीज़न जो है वो FPI outflows का है। अगर आप देखोगे दोस्तों तो जो FPI की आउटफ्लोज है वो लगभग बहुत ज़्यादा रही हैं लास्ट 1 ईयर से। काफ़ी ज़्यादा FPI FIIs अपने पैसों को निकाल रहे हैं। Every month we are seeing the selling. और ये जो FPI की जो आउटफ्लोज है दोस्तों, ये बेसिकली जो चाइनीज़ स्टिमुलस पैकेज मिला है चाइनीज़ कंपनीज को चाइना के अंदर जो गवर्नमेंट ने दी है उनको, उसकी वजह से क्या हो रहा है कि जो चाइना इंडेक्स है, जो हैंगसेंग इंडेक्स है, वो लगभग 26% से ग्रो हुआ है। तो वो जो पैसा है वो इन हमारे FIIs जो है, FIIs हमारे यहाँ के वो पैसा निकाल करके चाइना में डाल रहे हैं ताकि वहाँ पर जो स्टिमुलस पैकेज उनको मिला है उसका फ़ायदा वो जल्द से जल्द उठा सके। And they are the first to act. ये हमेशा याद रखिएगा, जो FIIs and FPIs होते हैं वो हमेशा पहले एक्ट करते हैं किसी भी चीज़ को लेकर के, because they have that resources. उनके पास इतनी सारे रिसोर्सेज होती है, इतनी रिसर्च टीम होती है, जिसकी वजह से वो पहले एक्ट करते हैं। आपको पता भी नहीं होगा कि चाइना में स्टिमुलस पैकेज आया है और वो ऑलरेडी अपना पैसा निकाल करके चाइना में डाल चुके होंगे। इतना एडवांस उन लोग रहते हैं, इतना फॉरवर्ड रहते हैं हम रिटेल इन्वेस्टर से। तो ये एक रीज़न है दोस्तों जिसमें वजह से हमारे यहाँ पे सेलिंग देखने को मिली है। अब आप देखेंगे तो सेलिंग जो है ना वो नॉर्मली लार्ज कैप्स में देखने को मिली है, because large cap index ज़्यादा गिरा as compare to small caps and mid cap जो अभी जो फॉल आया। दूसरा जो रीज़न है दोस्तों इंडिया वैल्यूएशंस का है, जिसमें कि आपको पता है कि हमारे यहाँ जो कंपनीज है वो बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम वैल्यूएशन पे ट्रेड हो रही है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉफिट बुकिंग हमें देखने को मिली है।
उसके बाद स्टेट इलेक्शंस बोल करके इन्होंने एक दिया हुआ है। मुझे लगता है कि स्टेट इलेक्शंस का इतना कुछ ज़्यादा इम्पैक्ट हमारे stock market पे नहीं पड़ता है। अगर पड़ता भी तो वो क्विकली उसके ऊपर रिएक्ट करके आगे बढ़ जाता है। तो मुझे नहीं लगता कि उसकी वजह से कुछ ज़्यादा फर्क पड़ा होगा। बट अभी इस मंथ में दोस्तों आपको पता होगा कि क्वार्टरली रिजल्ट्स भी आने वाले हैं और जो IT की जो अर्निंग्स है वो ऑलरेडी पीक पर है, तो कहीं ना कहीं वो एक बहुत बड़ा फैक्टर होगा कि उनकी रिजल्ट्स कैसे आएंगी। अगर उनकी रिजल्ट्स ख़राब आती है तो हमें आगे आने वाले टाइम में और भी ज़्यादा फॉल देखने को मिलेगा। अगर आप देखोगे तो निफ्टी के अंदर काफ़ी सारी IT companies का भी बहुत ज़्यादा चंक है, जिसकी वजह से अगर IT stocks में अगर फॉल आता है तो निफ्टी इंडेक्स में भी काफ़ी ज़्यादा फॉल आने के चांसेस हैं। जो मेन रीज़न है दोस्तों वो है जियोपॉलिटिकल कंसर्न्स। आपको पता होगा कि ईरान ने इसराइल के ऊपर हमला किया था, बट आपको ये भी मैं बता दूं कि अप्रैल में लास्ट अप्रैल में ईरान ने इससे भी बड़ा हमला किया था, बट उस टाइम मार्केट ने रिएक्ट नहीं किया था। उसके पीछे का रीज़न ये था दोस्तों, इनका जो आयरन डोम सिस्टम है, जो इनका डिफेंसिव सिस्टम है आयरन डोम, उस टाइम में काफ़ी अच्छा वो एक्ट कर गया और उसने उस जो हमला हुआ था उसको उन्होंने इंटरसेप्ट करके उसकी वजह से ज़्यादा कुछ ये नहीं हुआ। इस बार के हमले में एक नई चीज़ ये देखने को मिली कि जो इनका आयरन डोम सिस्टम था वो फेल हो गया ईरान के हमले में, इसकी वजह से उनको बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। ईरान और इसराइल के बीच में जो टेंशन है वो बढ़ाएगा और जो इसराइल का जो वल्नरेबिलिटी है कि इसराइल भी वल्नरेबल है, आयरन डोम उसे हमेशा नहीं बचा सकता, ये एक मैसेज गया है सारे जियोपॉलिटिकल कंट्रीज जो भी उस एरिया की कंट्रीज है वहाँ पर। इससे पता चल गया कि मिडिल ईस्ट में एक टेंशन बढ़ने के चांस। उसकी वजह से दोस्तों जो ब्रेंट क्रूड ऑयल की प्राइसेस है उसमें देखिए एक बहुत ही अच्छा ग्रोथ हमें देखने को मिला, लगभग $70 $80 पर बैरल तक पहुंचा था दोस्तों। तो कहीं ना कहीं 15% इंक्रीज इन क्रूड ऑयल, तो ये एक बहुत ज़्यादा होता है कमोडिटीज़ के मार्केट में, इतना इंक्रीज होना बहुत ज़्यादा होता है। लेकिन ये जो रेजिस्टेंस है दोस्तों $81 का टेक्निकल रेजिस्टेंस है जो कि मुझे नज़र आ रहा है 81 रुपीज़ के आसपास, और जो दूसरा रेजिस्टेंस है दोस्तों वो है 88 रुपीज़ के आसपास। तो कहीं ना कहीं इस जगह पर ये रेजिस्ट करके वापस नीचे आ गया और मुझे लगता है कि ये जो है 81 का काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, तो मुझे लगता है कि ब्रेक नहीं करेगा और यहाँ से वापस ही नीचे की तरफ ही आने वाला है। तब तक जो ईरान इसराइल की जो टेंशन है वो भी I think थम जाएगी। अगर कोई बहुत ज़्यादा बड़ा इवेंट हो जाता है then different case बन सकता है। अभी यूएस में इलेक्शन है तो यूएस कभी भी नहीं चाहेगा कि इलेक्शंस के टाइम पे इन लोगों के झगड़े चले ये, तो इसीलिए अभी फ़िलहाल इलेक्शंस तक तो आप चिंता मत करिए कि यहाँ पर कुछ भी बहुत ज़्यादा कुछ होने वाला है। ये एक न्यूज़ आई थी बीच में जिसमें कि सेबी ने कुछ गाइडलाइंस दिया हुआ है, जिसके अंदर सेबी ने जो की इंडाइसेस है उनकी जो number of weekly option contracts है उसको रिड्यूस किया है पर एक्सचेंज, और मिनिमम ट्रेडिंग अमाउंट को 3 फोल्ड से इंक्रीज कर दिया है। तो कहीं ना कहीं इसमें जो है वॉलेटिलिटी के अंदर काफ़ी ज़्यादा मार पड़ने वाली है, वॉलेटिलिटी जो है बहुत ज़्यादा कम हो सकता है इसकी वजह से, तो ये एक प्रॉब्लम हो सकती है। उसके बाद दोस्तों अगर आप देखेंगे तो BCA research downgrades India's rating to under perform from neutral. अब यहाँ पर जो हमारे BCA research है उन्होंने यहाँ इंडिया की रेटिंग को डाउनग्रेड कर दिया है अंडर परफॉर्मिंग से न्यूट्रल में, तो ये कहीं ना कहीं डिग्रेड कर दिया है। तो इसकी वजह से भी एक दोस्तों नेगेटिव मैसेज जा रहा है इन्वेस्टर्स के तरफ कि अभी इंडिया में ग्रोथ के मामले में थोड़ा सा जो है एक पेसिमिस्टिक आउटलुक है बोल करके। तो किसी की वजह से जो है FIIs भी अपना पैसा निकाल करके यहाँ से भाग रहे हैं और इमर्जिंग एशियन इक्विटी पोर्टफोलियोज में डाल रहे हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये रहे कुछ रीजंस जिसकी वजह से मार्केट्स में फॉल आ रहा है। कौन कौन से स्टॉक में इन्वेस्ट किया और कौन कौन से लेवल्स पे इन्वेस्ट किया है, तो आप मेरी प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। वहाँ पर काफ़ी सारे ऐसे स्टॉक्स हैं जहाँ पर मैंने स्विंग ट्रेड अपॉर्चुनिटीज़ बताई हैं, जो शॉर्ट टर्म पोजिशनल ट्रेड्स बताए हैं, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स बताए हैं, तो आप जाकर के चेकआउट कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों thank you very much, happy investing.